हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं उषा सैनी। और दोस्तों ये देखिए, आज मैं आपको एक बार्डर डिज़ाइन बताऊंगी, कैसे बनाते हैं ये, शुरू कैसे करते हैं। और ये एक जैकेट है, मैंने शुरू किया है। इसमें मैंने बैक में के फंदे हैं, ये 120 फंदे डाले हैं, 60 जोड़ और 120 फंदे इसमें मैंने डाले हैं। इसको फिर इसके जो आगे वाले जो दो पार्ट होंगे उनमें मैंने 65 65 फंदे डालने हैं और उसमें मैं आपको ये बॉर्डर बनाने का तरीका बताऊंगी। और फिर बाद में मैं इसको स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगी जैकेट ये कैसे आगे बनानी है, कि इसका बॉर्डर कैसे बनाना है, फिर आगे इसको पॉकेट वगैरह इसकी कैसे बनानी है। आज मैं ये जो आप बॉर्डर देख रहे हैं ये वाला, ये देखिए क्रॉस की तरह से बन जाता है ये और काफ़ी सुंदर लगता है ये। और नीचे से ये डबल हो जाता है, ये बैक साइड है इसकी, ये देखिए ये बैक है और ये है फ्रंट। इसको बनाने के लिए मैंने ये जो फ्रंट पीस है इसका, इसमें मैंने डाले हैं 65 फंदे। 65 फंदे में से मैं इसकी 8 फंदे की इसमें पट्टी बनानी है और ये इसके बॉर्डर बनाने का शुरुआत कैसे करते हैं ये देखिए। सिंपल जो फंदे हम डालते हैं उसमें आपको जितने भी कम ज़्यादा करने हैं साइज़ के हिसाब से, मैंने अपने साइज़ की ये बनाई है, 120 फंदे पीछे हैं 120 और 65 फंदे आगे के दोनों पार्ट में मैं डालूँगी और उसी में ही पट्टी के हैं 8 फंदे, तो उससे इसकी फिटिंग बहुत ही सही तैयार होगी जब ये बनेगी। मैं दिखाऊंगी आपको इसको। अब ये बॉर्डर जो मैंने अभी बताया आपको, इसका दिखाया, ये क्या तरीका है इसका बनाने का, ये देखिए। इसको बनाने के लिए हमें सिंपल फंदे जितने भी आपको डालने हैं ऐसे डालने के बाद अब कैसे इनको बनाने हैं, ये देखिए। एक फंदा मैंने ऐसे बना लिया सीधा और दूसरा फंदा हमें ऐसे बनाना है, ऐसे। फिर एक फंदा हम सीधा बना लेंगे ऐसे, ये उतार लिया। फिर दूसरा जो फंदा होगा इसके बाद हम ऐसे पीछे से फंदे में नहीं डालना इसको, ऐसे। और ये जो धागा हम निकाल रहे हैं इसको हमें एक जैसा रखना है, नॉर्मल, ना बहुत ज़्यादा लूज रखना है ना बहुत ज़्यादा इसको हमें टाइट रखना है। और ये जो सीधा फंदा है इसको इसके साथ बना लेना है ऐसे। एक फंदा सीधा बनाना है हमें और एक फंदा ऐसे डाल के सिलाई में ऐसे।
और इसके साथ एक फंदा सीधा। आप इस बात का ये ध्यान रख लें कि जो ये फंदा हम नीचे से बनाएंगे, इसका जो धागा हम रखेंगे ये एक जैसे साइज का हो, हो तो ज़्यादा सही रहेगा, बॉर्डर का एक जैसा लुक आएगा। थोड़ा सा अगर लूज रह जाता है धागा तो बीच बीच में से थोड़ा छोटा और बड़े साइज का दिखाई देगा। ये देखिए, इसको हमेशा पूरी सिलाई ऐसे ही बनाते हुए जाना है। एक फंदा ऐसे नीचे से और एक फंदा ये जो सिलाई में है। तो ये हमारा देखिए डबल भी होता जाएगा। और इसमें एक क्रॉस का डिजाइन जो मैंने ये दिखाया है, ये वाला, ये ये ऐसे बनता जाएगा ये। अब मुझे पूरी सिलाई ये ऐसे ही बनानी है, एक सीधा फंदा बनाना है और एक ऐसे सिलाई डाल के नीचे से धागा लेना है ऐसे। अब मैं ये पूरी सिलाई बना के फिर दूसरी सिलाई कैसे बनानी है फिर वो बताती हूँ। ये देखिए सारे फंदे मैंने बना लिए। अब लास्ट वाला जो फंदा है ये प्लेन बना लिया। अब ये देखिए कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब ये इस तरीके से ऐसे दिखाई देगा ये। अब इसकी जो उल्टी सिलाई है वो देखिए हम कैसे बनाएंगे। एक फंदा प्लेन बना लिया, और इस फंदे को हमें सीधा बनाना है। और ये जो हमने फंदा निकाला था धागा, इसको हमें ऐसे ही उतार के फिर धागा पीछे करके एक ये फंदा जो बुनाया था वो हमें इधर से सीधा बनाना है। और हर बार ये वाला जो हमने निकाला था नीचे से, इसको निकाल के धागा पीछे करके सीधा बनाना है। ये वाला जो धागा है इसको हमें बनाना नहीं है, ऐसे ही निकालना है और पीछे धागा करके अब हमें ये पूरी सिलाई ऐसे ही बनानी है।
ये देखिए बॉर्डर की ये वाली सिलाई हो गई कंप्लीट। अब तीसरी सिलाई में कैसे करना है, ये देखिए। अब ये एक फंदा तो हम ऐसे ही उतार लेंगे। अब ये फंदा जैसे भी सिलाई में डला हुआ है इसी तरीके से लेके हमें सीधी तरह से इसको ऐसे बनाना है। एक ये जो धागा हमने निकाला था वो और एक उल्टा जो फंदा था वो, इस तरीके से हमें हर बार दो फंदे बनाने हैं। एक जो वो धागा निकला हुआ है और एक ये सीधी तरीके से ऐसे, जैसे हम सीधा सिलाई बनाते हैं ऐसे। ये देखिए अब कितना सुंदर सा डिजाइन तैयार हो गया हमारा बॉर्डर का। जैसे क्रॉस का होता है ना निशान डिजाइन, इस तरीके से। अब ये पूरी सिलाई हमें ऐसे ही बनानी है। ये देखिए इस तरीके से हमारा ये बॉर्डर तैयार हो गया। और फिर उसके बाद आपको जो जैसा बॉर्डर बनाना है, इसमें मैंने ऊपर कैसा बॉर्डर बनाया है वो मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगी। अगर दोस्तों अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।